दिनेश कार्टिक के लिए IPL 2022 का सीजन काफी अच्छा रहा है कार्टिक कई मोकों पर अपनी टीम RCB को मैच फिनिशर के रूप में जी दिलाने में खाम्याब रहे हैं अब तक उनके बल्ले से 32, 14, 44, 7, 34 और 66 रनों की पारिया निकली हैं और खास बात यह है किस दोरान कार्टिक का स्ट्राइक रेट 209.57 का रहा है और वो 6 मैचों में से 5 पारियों में नौट आउट भी रहे हैं कुल मिलाकर दिनेश कार्टिक इस समय अची फॉर्म में हैं और अब कार्टिक के इसी प्रदर्शन को देखकर इस साल के आखर में होने वाले T20 वर्ड कप में उन्हें शामिल के जाने की बात चल रही है भारत के पूर क्रिकेटर सुनिल गावसकर ने दिनेश कार्टिक की तारीब करते हुए कहा है कि दिनेश कार्टिक कोई साल आउस्ट्रिलिया में होने वाले T20 विश्यो कप के लिए टीम इंडिया में शामिल क्या जाना चाहिए इस समय कार्तिक के उमर पर ध्याना देकर वो टीम के लिए क्या कर रहे हैं इस बारे में सोचना चाहिए गावसकर ने भी कहा कि कार्तिक हर मैच में अपनी परफॉर्मेंस बदल रहे हैं वो अपनी टीम के लिए एहम योगदान दे रहे हैं चटें और साथवे नंबर के बल्लेबाज को जो योगदान देना चाहिए कार्तिक वही कर रहे हैं। ऐसे में T20 वर्ड कप में कार्तिक एक शमता भारती टीम के काम आ सकती है। देखा जा तो दिनेश कार्तिक ने आईफिल के सीजन अपनी सबसे बहतरीन पारी डेली कैप्टल्स के खिलाब खेली है। इस मैच में कार्तिक ने 34 गेदों पर 6-6 रन की नाबाद पारी खेली थी और इसी के बदोलत बेंगलोड की टीम 189 रन बना पाई और इस मैच को 16 रनों से जीत पाई थी। इन सब के लावा कार्तिक के अंतराश्ट्री क्रिकट के रिकॉर्ड को देखें तो दिनेश कार्तिक टीम इंडिया के लिए 26 टेस्ट मैच, 94 बेवंडे और 32 टीटी अंतराश्ट्री मैच खेल चुके हैं और कार्तिक ने अपना आखरी मैच विकेट कीपर और बलेबाज के लूप में साल 2019 में खेला था आप किस मुद्दे पर क्या रहा है क्या कार्तिक को टीटी विशुकप 2022 में भार्ति टीम का हिस्सा बना चाहिए या नहीं इसके बारे में हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें क्रिकट के दुनिया जोड़ी और तमाम लेट झाल